अलवर जिले के गाउं मूंडली में भोमिया बाबा मंदिर परीसर में चल रही खुदाई के दुरान आठ सो से ज़्यादा तामबे के मुगल कालिन सिक्के निकले हैं गरामिनों ने इन्हें सोने का समझ और चुप चाप उठा ले गए लेकिन जाच कराने पर पता चला कि ये तामबे के हैं तो अधिकांश लोग कुल 801 सिक्कों को मंदिर में वापिस दे गए इस मामले की गराम पंचाई सरपंच को सूचना दे गई लेकिन कोई भी इन एतियासिक सिक्कों की जाच करने नहीं पहुचा इस वज़े से अब तक करीब 89 सिक्के खुर्द पुर्द हो चुके हैं बाकी बच्चे सिक्कों की सुरक्षा कर रहे गरामिन इन सिक्कों को हर रोज सुबह मंदिर में लाकर रख देते हैं और चोरी होने के डर से रात को वापिस ले जाते हैं इन सिक्कों पर फारसी में लिखा वठ है जिनके म富त अबिक इनकी ढलाई मुगल बाश्चा हुमाईू और अकबर की शासनकाल में हुई हमायों और अकबर की शाही टकसाले नारनोल, वैराट, आगराव और अजमेर में थी जहां तामे के सिकों के ढ़लाई की जाती थी इन सिकों को दाम के नाम से जाना जाता था हर सिका करी 20 ग्राम वजनी और 3-4 सेंटीमेटर मोटाई में शुद तामे से ढ़ला हुआ है मूनली सित्म भूमियां बाबा मंदिर परिसर में निर्मान के लिए यहां बने रेट के टीले को समतल करने के लिए खोदा जा रहा था इसी दुरान जेसीबी मशीन के पंजे में मिट्टी के साथ एक मटका भी निकला इसमें यह एतिहासिक सिके भरे हुए थे